पंचकुला में करोड़ों की धोखाधड़ी के आरोप में फाइनेंसर अनिल भल्ला समेत पांच आरोपियों को ईडी ने गिरफ्तार किया है। हरियाणा के विशेष ईडी कोर्ट में उन्हें पेश किया गया। आरोपियों में भल्ला के अलावा उसका बेटा आकाश व साहिल, बिजनेस पार्टनर नरेंद्र खिल्लन और नशा तस्कर निर्मल सिंह शामिल हैं। आरोपियों को आज किया गया ईडी कोर्ट में पेश। हरियाणा के विशेष ईडी कोर्ट ने सभी पांचों आरोपियों को 17 अगस्त तक रिमांड पर भेज दिया है। anil bhalla के लॉकर से ईडी ने एक करोड़ रुपए की नकदी और लाखों के जेवर भी बरामद किए थे, जिसे टीम ने अपने कब्जे में ले लिया था। टीम ने अन्य आरोपियों आकाश भल्ला, साहिल भल्ला, नरेंद्र खिल्लन और निर्मल सिंह के बैंक खातों को भी खंगाला है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही पंचकुला में कई लोगों से करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी के मामले में आरोपी anil bhalla, उसके दोनों बेटे, बिजनेस पार्टनर नरेंद्र खिल्लन, सीए सहित अन्य रिश्तेदारों के घरों पर ईडी ने छापा मारा था। देर शाम तक ईडी की टीम भल्ला के सेक्टर 6 स्थित बैंक में लॉकर की जांच करती रही। ईडी की टीमें सेक्टर 4 स्थित anil bhalla के घर, चंडीगढ़ स्थित उसके बेटे आकाश भल्ला के घर, पंचकुला सेक्टर 20 में बने हुए साहिल भल्ला के घर, दोस्त नरेंद्र खिल्लन के पंचकुला सेक्टर 11 पर स्थित घर, जीरकपुर हरमिलाप नगर स्थित उसके सीए के घर और पंचकुला पुलिस लाइन में सस्पेंड एएसआई गुरमेज सिंह के घर समेत अन्य लोगों के घर सुबह करीब 7 बजे पहुंची। इस दौरान सभी आरोपियों को घर से बाहर आने जाने नहीं दिया गया। सभी के घर के बाहर पुलिस फोर्स तैनात की गई थी। देर शाम ईडी की टीम सेक्टर 6 के सरकारी बैंक में anil bhalla के लॉकर व खाते की जांच करती रही थी। मंगलवार सुबह दो इनोवा गाड़ियों से ईडी की टीम एएसआई गुरमेज सिंह के घर पहुंची थी। उससे anil bhalla के मामले में पूछताछ की गई। रेड के दौरान ईडी ने घर की तलाशी ली और कागजात अपने कब्जे में लिए हैं। साथ ही घर में मौजूद गाड़ियों सहित अन्य सामान की भी पूरी जांच की गई। इसके साथ ही आपको बता दें कि anil bhalla पर अवैध वसूली और धोखाधड़ी के करीब 22 मामले दर्ज हैं। इन मामलों की जांच के लिए एएसआईटी टीम को गठन किया गया है। पिछले साल मई माह में anil bhalla के बैंक के लॉकर उसके परिजन चार पॉइंट तिरसठ करोड़ रुपए कैश और ज्वेलरी निकालकर ले जा रहे थे। उसी दौरान पुलिस ने उन्हें पैसे के साथ गिरफ्तार किया था। करोड़ों रुपए कैश मिलने के बाद से ईडी की anil bhalla पर नजर थी। पीड़ितों की शिकायत पर जांच, धोखाधड़ी और अवैध वसूली के मामले में anil bhalla, उसके बेटे व अन्य लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया था और अभी सभी लोग 17 अगस्त तक रिमांड पर हैं।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।